Bharat Pe की 12 percent club app क्या SAFE है, क्या ट्रस्टवर्दी है और उसमें जो मैंने अपना पैसा डाला हुआ है क्या वो SAFE रहेगा, इसके ऊपर इसी क्वेश्चन के ऊपर आंसर देने की कोशिश करते हैं। लेकिन समझते पहले कि एक्चुअली में क्वेश्चन आ क्यों रहा है। देखिए, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि 12 percent का इंटरेस्ट रेट एक कंपनी दे रही है और ऑलमोस्ट सर्टन दे रही है, तो इसलिए लोगों का क्वेश्चन आता है कि क्या ये कंपनी SAFE है, क्योंकि 12 percent रेट तो कहीं भी नहीं चल रहा है। अगर हम नॉर्मल एफडीज वगैरह की बात करते हैं तो वहाँ भी रेट ऑफ रिटर्न जो है वो चार, पाँच या छः परसेंट के आसपास चल रहा है, तो ये तो उससे डबल पैसा है। प्लस जब ऐप लॉन्च हुई थी कुछ महीने पहले, उस टाइम पे यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की लिमिट थी करीबन 10 लाख रुपए की। आज की डेट में आप साइन अप करते हैं तो इन्वेस्टमेंट की लिमिट सिर्फ एक लाख रुपए है, यानी कि एक लाख रुपए से आप ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट नहीं कर पाएंगे। और उसके ऊपर जो हाल ही में कंट्रोवर्सी चली है Bharat Pe को लेके, उसके बाद तो लोगों का विश्वास और क्वेश्चन या लोगों का विश्वास और ज़्यादा इससे हटने लग गया है कि क्या मैं अपने पैसे को यहाँ रखूँ या नहीं रखूँ। और लास्ट, अगर आप इनके ट्विटर हैंडल पे जाएंगे, क्योंकि ये ऐप जो है ये टेक बेस्ड ऐप ओनली है, आपका इनका कोई कॉल सेंटर या हेल्प डेस्क नहीं है, आप इनको सिर्फ मेल पे या फिर इनके सोशल मीडिया के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं। तो वहाँ भी आपको कुछ ऐसी ऑब्जर्वेशन मिलेगी जहाँ पे कुछ लोगों ने पैसे को निकालने की कोशिश करी है और उनको ग्लिच हुआ है और वो कुछ दिन तक अपने पैसे को नहीं निकाल पाए हैं। तो इसके कारण लोगों के मन में सवाल है कि जो मेरा प्रिंसिपल इन्वेस्टेड है क्या वो SAFE है, क्या मुझे ये रिटर्न मिलती रहेगी या नहीं मिलती रहेगी। और मेरी भी कुछ ऑब्जर्वेशंस रही हैं इसके बारे में जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। देखिए, पहले ये समझने की ज़रूरी है कि एक्चुअली में 12 percent club जो ऐप है, ये ऐप आपके पैसे के ऊपर 12 percent interest कैसे जनरेट करके देती है, इसके बारे में एक डेडिकेटेड वीडियो मैंने बना रखा है जो कि आप ऊपर i बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। लेकिन अगर मैं संक्षिप्त में बड़ा जल्दी आपको समझाऊं तो बेसिकली इन्होंने P2P NBFC के साथ पार्टनरशिप करी हुई है, जो कि है LenDen Club, यानी कि जो भी पैसा आप इन्वेस्ट करते हैं 12 percent club के ऐप के थ्रू, ये आगे अपने P2P पार्टनर को दे देते हैं और वो आगे इस पैसे को लेंड आउट करते हैं। सो LenDen Club आपके पैसे को लेंड आउट करते हैं और मैं इस वीडियो में उसका प्रूफ भी आपको दूंगा कि आप जो पैसा एक्चुअली में इन्वेस्ट करते हैं वो पैसा आपका LenDen Club में किसको दिया जाता है, उसका प्रूफ भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर दूंगा। सो, आप जो पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं वो LenDen Club के पास गया 12 percent club के थ्रू और उन्होंने आगे अपने बोरोवर्स को दे दिया। वहां से जो रिटर्न आएगी वो रिटर्न 12 percent club के पास आती है और वहां से आपके पास आती है। अब ऑफ कोर्स इसके अंदर जो है कहीं पे आर्बिट्राज रहेगा क्योंकि वो ज्यादा पैसा कमा रहे होंगे, उसमें से वो रिटर्न अपने पास रखेंगे कुछ और बाकी पैसा आपका दे देंगे। मैंने अराउंड वन लाख रुपीज इन्वेस्ट किए थे 20-25 दिन पहले, जहां से अगर आज मैं देखता हूं तो तीस पैंतीस हजार रुपए की इन्वेस्टमेंट मुझे नजर आती है LenDen Club के थ्रू, और बाकी पैसे को कंपनी कैसे इन्वेस्ट कर रही है मुझे अभी नहीं पता है। सो, जो आप पैसा इन्वेस्ट करते हैं, अगर हम 12 percent club की ऐप के अंदर जाते हैं, मैं इस ऐप को खोलता हूं, यहाँ पे आप 12 percent club की ऐप के अंदर जाते हैं तो आपको सामने ही दिखता है कि आपने टोटल पैसा कितना इन्वेस्ट कर रखा है और आपको इसमें से कितनी अर्निंग्स हो चुकी हैं। प्लस आप राइट साइड में देख रहे हैं मेरे पास कैशबैक भी आया है, वो कैशबैक बेसिकली रेफरल इनकम के थ्रू है कि एक जो लिंक मैंने दिया अगर आप उससे साइन अप करते हैं तो वहां से आपके पास निकल के आता है, वहां से जो भी इंटरेस्ट आप अर्न करते हैं उसका टेन परसेंट मेरे पास आता है। सो, हम यहाँ पे ये जो थ्री आइकन है इसके ऊपर अगर हम क्लिक करते हैं तो हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस आती है इस ऐप को यूज़ करने की। और हम जाके देखते हैं यहाँ पे स्टेटमेंट के अंदर तो स्टेटमेंट में आपको सारी स्टेटमेंट नज़र आ जाएगी कि कब कब आपने पैसे को डाला है कब कब अपने पैसे को निकाला है इसमें। मैंने डिपॉजिट भी करके देखा है मैंने पैसे को यहाँ पे निकाल के देखा है मैंने पूरा पैसा भी निकाल के देखा है और मैंने सिर्फ़ इंटरेस्ट भी निकाल के देखा है। और सबसे अच्छी बात यह है कि आपकी विड्रॉल ऑलमोस्ट इंस्टेंट है। मुझे बिल्कुल भी डिले नहीं हुआ है। अगर मैं इसको इसको कंपेयर करता हूँ मैं नाइन परसेंट के रिटर्न वाली क्रेड ऐप के साथ तो वहाँ पे पैसा वापस आने में करीबन एक दिन का टाइम लगता है, लेकिन यहाँ पे ऑलमोस्ट इंस्टेंट है। मैं अगर अभी विड्रॉल की ऑप्शन करता हूँ तो विद इन कुछ टाइम मेरे पास विड्रॉल आ जाता है और इसके ऊपर मैंने एक शॉर्ट भी बना रखा है। इंटरेस्ट पे बात, अगर मैं इंटरेस्ट पे क्लिक करता हूँ तो जितना भी मुझे इंटरेस्ट मिला है वो यहाँ पे मैंने दिखाया है। और यहाँ मेरी एक सबसे पहली प्रॉब्लम आई थी कि 28 फरवरी के बाद 1 मार्च का जो इंटरेस्ट है वो रात को साढ़े दस बजे आया था। यूजुअली इस ऐप के थ्रू आपको इंटरेस्ट हर रोज सुबह साढ़े चार, साढ़े पाँच बजे के आसपास क्रेडिट हो जाता है। जैसे अगर मैं इससे पहले किसी दिन का लेता हूँ, सत्ताईस फरवरी का लेता हूँ, तो आप देखेंगे सुबह सवा पाँच बजे इंटरेस्ट क्रेडिट हुआ हुआ है। और अगर मैं पाँच मार्च का लेता हूँ तो आप देखेंगे कि छः बज के इक्कीस मिनट के करीबन का इंटरेस्ट इसमें क्रेडिट हुआ हुआ है। और सो, उस दिन बहुत डिले हुआ, उस दिन सुबह क्रेडिट नहीं हुआ इंटरेस्ट। और इंसिडेंटली उसी दिन अश्नीर ग्रोवर ने जो है अपना रेजिग्नेशन डाला था और क्वेश्चन आया कि भाई एक्चुअली में कल रेजिग्नेशन डालने के बाद क्या आज इंटरेस्ट क्रेडिट इसके अंदर बंद हो गया है, Bharat Pe के ऊपर क्वेश्चंस आने स्टार्ट हो गए। और तभी मैंने जो है मैं इनके Bharat Pe 12 percent club app के ट्विटर हैंडल पे गया और वहाँ पे मैंने क्वेरी रेज करी। सो, मैंने ट्विटर पे क्वेरी रेज करी और ट्विटर पे क्वेरी जो मैंने रेज करी वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, जहाँ पे मैंने इनसे यही सवाल पूछा कि there is no interest credited for today, can you check and advise why there is the case, why there is a delay in the interest credited, क्योंकि रोज हो जाता है। और वो मैंने किया था लास्ट ट्यूसडे को, मतलब एक हफ्ते पहले मैंने इसको रेज किया था और इसका रिप्लाई मेरे पास आज आया, यानी कि एक हफ्ते तक मेरे पास कोई रिप्लाई नहीं आया। मैं बिल्कुल अंधेरे में था कि मेरे पैसे कहाँ गए। हालाँकि इंटरेस्ट जो है वो उस दिन रात को हो गया था, क्रेडिट हो गया था, मगर इनका रिप्लाई एक हफ्ते तक नहीं आया। सो, अगर मुझे कुछ प्रॉब्लम होती है तो कितना फास्ट है इनका customer care? I think I have doubts on it, बहुत फास्ट नहीं है। और अगर मुझे कुछ ग्लिच होता है या कोई भी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है तो आई थिंक मुझे मेंटली प्रिपेयर होना पड़ेगा कि मेरे पास जो इसका आंसर है वो काफ़ी टाइम के बाद आएगा। अगर हम इसके बाद जाके देखते हैं कि मैंने, जैसे आपको मैंने बताया कि हमारा पैसा कहाँ पे इन्वेस्ट होता है, तो आपको 12 percent club app के अंदर ही आप इस स्क्रीन पे जो स्टेटमेंट वाली स्क्रीन है उसमें टॉप के राइट बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपके पास स्टेटमेंट उठ के आ जाती है और इस स्टेटमेंट के अंदर आपके पास सारी की सारी डिटेल्स हैं जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं अपने कि आपका पैसा कहाँ कहाँ पे किस किस के पास कितना पैसा आपका इन्वेस्ट हो रहा है। सो ये तो क्लैरिटी हमारे पास है कि आपका पैसा जो है वो LenDen Club के थ्रू जैसा कंपनी ने कहा है वैसा इन्वेस्ट हो रहा है। हाँ वन लाख इन्वेस्ट किया लेकिन वन लाख इन्वेस्टेड दिख नहीं रहा है तो बाकी पैसे को कंपनी ने एस्क्रो में रखा हुआ है, क्या किया हुआ है उसके बारे में क्लैरिटी नहीं है। सो पॉजिटिव जो मुझे अभी तक लगा वो ये है कि डेली इंटरेस्ट आता है, टाइमली इंटरेस्ट आता है। दूसरी चीज मुझे ये लगी कि जो मेरे पास जो मेरा पैसा है वो मुझे मालूम है कि वो properly P to P NBFC के थ्रू आगे इन्वेस्ट हो रहा है। और जो मुझे नेगेटिव लगा है वो ये लगा है कि अगर कोई ग्लिच होता है तो मेरे पास कंपनी का सपोर्ट पोर्टल इतना इतना रिस्पॉन्सिव नहीं है, यानी कि वहां पे कुछ इश्यू होगा अगर मैं ट्विटर पे भी रेज करता हूं या फिर मैं अगर इनको डीएम करता हूं तो उतना अच्छा आंसर नहीं आता है। मैंने इनको ईमेल नहीं किया है, हो सकता है ईमेल इनका फास्टर हो। सो, क्या इन्वेस्ट करना चाहिए? अब देखो, सबसे पहली बात है कि हम इसमें मैक्सिमम एक लाख रुपए इन्वेस्ट कर रहे हैं और 12 परसेंट के हिसाब से मुझे रेट ऑफ रिटर्न मिल रहा है। अगर मैं 12 परसेंट के हिसाब से रूल ऑफ 72 यूज करूं तो छह साल में जाके पैसा डबल होगा। तो इतना बड़ा टाइम चाहिए पैसे को डबल करने के लिए, तो ये ऐसा तो है नहीं कि इससे हमें बहुत सारा पैसा मिल जाएगा। And I know everyone has got their own thought कि किसी के लिए हो सकता है एक लाख एक लाख रुपए बहुत कम हो और किसी के लिए हो सकता है एक लाख रुपए बहुत ज्यादा हो। सो, अगर तो आपका ये पैसा सरप्लस है और आपके डे टू डे घर को रन करने के अंदर या आपके बजट के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं करता है तो आप सोच सकते हैं अगेन रिस्क को समझ के। लेकिन अगर आप गारंटी की इच्छा करते हैं तो आप इनमें से एक पोस्ट ऑफिस का गारंटेड प्लान चुन सकते हैं, या फिर अगर आप relatively safe P to P को देखना चाहते हैं तो आप क्रेडमिंट का ये वाला वीडियो देख सकते हैं, जहां पे मैंने बताया कि क्रेडमिंट में नाइन परसेंट का आपको रिटर्न मिलता है और वहां पे पैसे कैसे इन्वेस्ट करते हैं। आपके कोई सवाल है या सुझाव है तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताएं। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी एक और वीडियो लेके, तब तक के लिए बचाते रहें, कमाते रहें, because every paisa matters.